जी अस्सलाम वालेकुम and welcome back to apna ghar.pk। कैसे हैं आप सब लोग? एंड आज हम आए हैं जी h-13 Islamabad में and we have got a very affordable and a very very reasonable five marla house on our hands today. और अब इस घर को लाने की दो तीन स्पेसिफिक रीजंस थी। उसमें नंबर वन है इसकी अप्रोच, क्योंकि Islamabad का सेक्टर h-13 मेन Islamabad के अंदर फॉल करता है, यानी कि सिटी के आउटस्कर्ट्स में नहीं है, विद इन द मेन सिटी ये घर फॉल करता है श्रीनगर हाईवे से, जिसको हम पहले कश्मीर हाईवे भी कहते थे, उससे इसका five to six minutes walking distance है। एज वेल एज जी थर्टीन और जी फोर्टीन जैसी मेन और मशहूर सी डी ए के सेक्टर्स जो हैं वो इसके सामने वाक़ हैं। तो obviously this place in the heart of the Islamabad and अब यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम्स भी हैं और h-13 में कुछ इश्यूज भी हैं। We will discuss each and everything, जैसे कि हम हमेशा अपनी वीडियो में एक honest, fair and impartial review देते हैं, ना कि सिर्फ उस घर का बल्कि उस इलाके के बारे में जिसकी हम वीडियो बना रहे होते हैं। तो आज का हम रिव्यू करते हैं स्टार्ट, और जिस जिसने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी सब्सक्राइब करें। So we are at H13 Islamabad and we have got five marla one point five storey house. अब h-13 जो सेक्टर है Islamabad के जितने सेक्टर्स हैं उनसे सबसे ज़्यादा सस्ता है। इवन uh, Islamabad के जो मेन सेक्टर्स हैं उनमें इतने का प्लॉट भी नहीं आता जितना में यहाँ पे पाँच मरला डबल स्टोरी घर आ जाता है। तो उसकी कुछ रीजंस ऑब्वियसली होंगी जो मैं अभी डिस्कस करूँगा। तो अभी हम इस घर के ड्राइंग रूम के अंदर आए हैं और इटसेल्फ इस घर की हम कुछ बात कर लेते हैं। घर की बिल्ड क्वालिटी मुझे टू बी वेरी ऑनेस्ट पसंद नहीं आई। इसके साथ साथ जो मुख्तलिफ़ काम हुए हुए हैं इस घर में उससे मुझे इख्तलाफ है। जैसे कि इस घर की फ्लोरिंग क्वालिटी है that is not up to the mark. इसके साथ साथ वुडन वर्क भी, जो डोर्स हैं बिल्कुल प्रिटी एवरेज, प्रिटी नॉर्मल, बल्कि बिलो एवरेज भी आप इन्हें कह सकते हैं जो यहाँ पे वुड, वुडन वर्क हुआ हुआ है। इसके साथ साथ जगह जगह पे इस घर में सेम है। इस घर को लाने का मकसद एक ही है कि इसकी अप्रोच अच्छी है। आ, कई लोग ऐसे हैं जो कि सिटी से दूर रहते हैं, उन्होंने ऑफिसेज, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ जाना होता है, लेकिन आ, उन्हें प्रॉब्लम होती है। तो मेन सिटी के अंदर होने की वजह से यहाँ पे उन लोगों को अप्रोच काफ़ी अच्छी होगी आ, अगर मेन Islamabad के अंदर आपको कोई काम पड़ता है। इसके साथ साथ हम किचन में आ गए हैं तो किचन में टाइल्स बिल्कुल नॉर्मल वाली हैं। यहाँ पे जो कैबिनेट्स हैं, शेल्व्स हैं और इसके साथ वॉश बेसिन वगैरह, everything is pretty below average. लेकिन स्टिल इट्स माई ड्यूटी कि मैं आप लोगों को एक एक चीज़ बताऊं, क्योंकि मुझे बिल्कुल अंदाज़ा है जो लोग घर लेते हैं उन्होंने पैसा एक्यूमुलेट किया होता है। It is not easy to accumulate this much money कि आप घर परचेज़ कर सकें। कई लोगों की ज़िंदगी भर की जमा पूंजी होती है और मैं कतई ही नहीं चाहता कि आप किसी गलत जगह पे, किसी गलत इलाके में जो है वो इन्वेस्टमेंट कर दें या पैसे डाल दें।
और आप पूरी ज़िंदगी पछताएँ। लेकिन इसीलिए हमेशा मेरी कोशिश ये होती है कि आपको साथ साथ एक एक चीज़ आगाह कर रहा होता हूँ। तो बहरहाल इस घर में जो है वो टोटल थ्री बेडरूम्स हैं। ओवरऑल मैंने आप लोगों को एक एनालिसिस इस घर का शॉर्ट सा करके बता दिया कि प्रॉब्लम्स हैं इस घर में मटेरियल के हवाले से काफ़ी जगहों पे कॉम्प्रोमाइज़ किया गया, लेकिन स्टिल मेन Islamabad के अंदर आपको इतनी रेंज के अंदर आ, मेरा नहीं ख्याल कि घर मिलेगा। स्टिल अगर आप लोग यहाँ पे आते हैं, कोई भी इस घर को परचेज़ करता है तो आप थोड़ा बहुत इसको रेनोवेट करवा सकते हैं। जहाँ पे आपको कमी महसूस होती है, मुझे लग रहा है यहाँ पे एक कबर्ड होनी चाहिए थी, जो कि हमेशा से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। और इसके साथ वॉशरूम में आएँ तो लाइक जिस तरह पूरा घर मैंने आपको बताया, we can not expect anything exceptional in this house. और यहाँ पे इवन मिरर भी नहीं है, तो आज घर इस तरह के कि इसका थोड़ा सा पोस्टमार्टम करना पड़ रहा है। Uh, लेकिन स्टिल जब भी ऑनर्स जो होते हैं घरों के, उनके घरों के जब मैं पोस्टमार्टम करता हूँ तो they have pretty much issues with myself and they usually ask me, मुझसे गिला किया जाता है कि असद भैया आपने घर की वीडियो बनाई और घर में जो है वो तमाम चीज़ें इस तरह खोल के बयान कर दी, ये नहीं करना होता, हमने घर सेल करना है। तो हमेशा मैं उनको ये कहता हूँ लेट्स होल्ड ऑन, सिर्फ घर घर सेल करना ही मकसद नहीं होता, ईमानदारी से तमाम चीज़ें बताना ही मेरे ख्याल से सही होता है। क्योंकि देखें वीडियो में अगर आप चीज़ें छुपा के बता भी देंगे ऑन द स्पॉट, जब भी कोई इंसान घर खरीदने आएगा आया होगा, I don't think he is blind, उसको हर चीज़ नज़र आती है। अब यहाँ पे पीछे एक दीवार में यहाँ पे देखें there is lots of seepage moisture. अब इसको मैं छुपा दूंगा, नो प्रॉब्लम्स, मैं छुपा सकता हूँ, लेकिन स्टिल जब आप यहाँ पे फिजिकली आएंगे you will see each and everything, तब आप मुझे कहेंगे यार ये बंदा कितना ख़राब था कि इसने वीडियो में ये चीज़ जो है वो नहीं दिखाई और हमारा टाइम वेस्ट हुआ और हम यहाँ पे आए। तो स्टिल चीज़ इसीलिए मैं सब दिखाता हूँ ताकि आप लोग जो है वो आप लोगों का टाइम वेस्ट ना हो। अगर जिस जिसको इंसान को ये घर समझ में आता है वो आके हमसे राब्ता करे और इसको परचेज़ कर सकता है। सो h-13 की अब कुछ हम बात कर लेते हैं जी। ये इलाका जो है वो अभी तक सी डी ए से अप्रूव नहीं है। That is the only reason कि ये शहर के दरमियान में in the heart of the city होने के बावजूद अभी इतनी सस्ती जगह h-13, कश्मीर हाईवे के साथ इसका जो है वो बिल्कुल इंटरेक्शन है, फाइव टू सिक्स मिनट्स यहाँ पे वॉकिंग डिस्टेंस है। फिर जी थर्टीन, जी फोर्टीन जैसे इलाके यहाँ पे सामने लगते हैं इसके। तो ओवरऑल होना तो इसको एक्सपेंसिव चाहिए था। यहाँ पे स्ट्रीट्स भी अभी तक इसीलिए नहीं बनी हुई, यहाँ पे गैस भी नहीं है अवेलेबल है, तो यहाँ पे वाटर है और इसके साथ साथ इलेक्ट्रिसिटी अवेलेबल है। तो अम्यूनिटीज़ में हमारे पास सिर्फ वाटर और इलेक्ट्रिसिटी की अम्यूनिटी है। यहाँ पे आप लोग लोन भी नहीं हासिल कर सकते। कई लोग होते हैं मुझसे पूछने के साथ भाई हर वीडियो में जो है वो लोन के हवाले से भी बता दिया करें, क्योंकि this is not approved area just like Ghauri town. So लेकिन still the price is very captivating, very appealing. You are getting this house in the middle of the city in this price range.
यस एक्सेप्टेड द फैक्ट कि यहाँ पे प्रॉब्लम्स हैं इस घर में और काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स हैं जो कि मैंने तमाम चीज़ें आपके सामने एक खुली किताब की तरह खोल के रख दी हैं। <laughs> तो आई होप कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आ रही हो और इसके साथ साथ कोई और भी सजेशंस हों तो दिया करें। अभी हम छत पे आते हैं तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा जो है चीज़ें मेस्ड अप हैं। सामने वॉशरूम वीडियो बनाने से पहले मैं देखने आया था। It is pretty much below average and mediocre sort of washroom जहाँ पे ना ही कोई ख़ास किस्म का पेंट है और लाइक uh, देखने में भी तबीयत ख़राब हो रही है। सो आई होप कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। ये ये घर उन लोगों को ही सूट करेगा जिनको इतने कम रेंज के अंदर मेन Islamabad के अंदर घर चाहिए। अदरवाइज़ इस घर में मुझे कोई ऐसी अट्रैक्शन की चीज़ नहीं नज़र आई जो कि मैं कहूँ कि यार ये बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है और उस घर को मिस नहीं करना। सो आई होप कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होंगी। Up till next video take care of yourself और ठंड काफ़ी ज़्यादा यखनियाँ पिएँ, चाय पिएँ, कॉफ़ी पिएँ और घर में जो है ना आराम से चिल करें क्योंकि ठंड की जो है पीक आ चुकी है। सो अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।